शाम होते ही कुछ चटपटा सा बढ़िया सा खाने का मन करने लगता है। तो आज हम एक कप गेहूँ के आटे और आलू से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी नाश्ता बना करके तैयार करेंगे। बच्चों के लंच बॉक्स के लिए भी ये एकदम परफेक्ट रेसिपी है और ये ना एक चम्मच तेल में बन करके तैयार हो जाता है। और मुझे लगता है कि अगर आप एक बार इस रेसिपी को ट्राई करेंगे तो समोसा कचौरी बनाना बिल्कुल भी पसंद नहीं करेंगे। चलिए तो अब ज़्यादा बात ना बनाते हुए रेसिपी को बना लेते हैं। तो इसके लिए मैंने 250 ग्राम के करीब पालक ले लिया है और पालक को अच्छे तरीके से साफ़ कर लिया है। और जो इसके मोटे वाले डंठल होते हैं ना, डंठलों को बिल्कुल हटा दिया है। अब इसे हमें चॉप कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर चॉपर ले लिया है और इसी से मैं इसको चॉप कर लूँगी। अगर आपके पास चॉपर ना हो तो आप चाकू से भी इसे बारीक बारीक काट सकते हैं। चॉपर से काम बहुत ही ज़्यादा इजी हो जाता है। लगभग दो से तीन मिनट में देखिए ये बिल्कुल अच्छे तरीके से चॉप हो चुका है और मैं आपको दिखा रही हूँ, देखिए कितना बढ़िया चॉप हो गया है। चलिए अब हम क्या करेंगे ना, एक कटोरी में गेहूँ का आटा ले लेंगे और इस आटे में हमें दो बड़े चम्मच के करीब सूजी मिला देनी है और इसमें अब हम स्वाद के अनुसार नमक मिला देंगे और आधी छोटी चम्मच के करीब मैंने चिली फ्लेक्स लिए हैं, जो मिर्ची को दरदरा कूट लेते हैं ना, वो उसको मिला दिया है। और इसमें अब हम एक बड़े चम्मच के करीब सफ़ेद तिल मिला देंगे। दो चम्मच के करीब ऑयल डाल देंगे और चॉप किया हुआ पालक डालकर आटे में अच्छे तरीके से मिला लेंगे। इन सब चीज़ों को अच्छे तरीके से मिलाने के बाद इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे और इसका एक डो लगा करके तैयार कर लेंगे। पानी हमें इसमें ध्यान से मिलाना होगा क्योंकि पालक में भी पानी होता है, तो पहले पालक को अच्छे तरीके से मिला लें, फिर थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करें। इसका डो हमें ना तो ज़्यादा सख्त रखना है और ना ही ज़्यादा सॉफ्ट रखना है। मतलब जैसा हम रोटी चपाती के लिए डो लगा करके तैयार करते हैं, बिल्कुल परफेक्ट वैसा ही डो लगा कर तैयार करना है। तो यहाँ पर देखिए डो लग करके तैयार हो चुका है। अब इसे हम रेस्ट के लिए रख देंगे। तो 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देते हैं, जब तक हम करते हैं स्टफिंग की तैयारी। तो स्टफिंग बनाने के लिए मैंने दो मुट्ठी भर के मूंगफली ले ली है। ये कच्ची मूंगफली है, इन्हें हम थोड़ी देर के लिए भून लेंगे। अब इसमें मैं दो बड़े चम्मच धनिया ऐड कर दूँगी। साबुत धनिया जो होता है वो ले लिया है और एक बड़ा चम्मच मैंने इसमें सौंफ ऐड कर दिया है। सौंफ डालने से ना जो ये नाश्ता बनता है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। और आठ से दस लगभग मैंने काली मिर्च डाल दी है। अब इस मसाले को थोड़ी देर के लिए धीमी आंच पर भून लेंगे और जब इसमें सौंधी सी खुशबू आने लगे ना, तब उसके बाद गैस को ऑफ कर देंगे। और इसके बाद जब मसाला ठंडा हो जाए तब हम इन्हें पीस लेंगे। तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा धनिया और थोड़ा सा पुदीना ले लिया है और तीन हरी मिर्च डाल करके इनको पीस लिया है। इसे हमें ना ज़्यादा बारीक नहीं पीसना है, थोड़ा इसको हमें दरदरा ही रखना है। आप देखिए इस तरीके का हमें इसको पीस करके तैयार कर लेना है।
चलिए, अब ये हमारा मसाला पीस गया है। अब इसके बाद एक कढ़ाई या पैन ले लें, उसमें थोड़ा सा तेल ऐड कर दें। तो मैंने दो बड़े चम्मच के करीब सरसों का तेल डाल दिया है। जब तेल अच्छे तरीके से गर्म हो जाएगा तब हम इसमें आलू, उबले हुए आलू मैश के जो आलू होते हैं वो मिला देंगे। तो जो आलू हैं, लगभग चार आलू थे बड़े साइज़ के, इनको मैंने उबाल करके अच्छे तरीके से मैश कर लिया है। अब यहाँ पर मैंने पनीर ले लिया है। पनीर को मैंने ग्रेट कर लिया था। दो बड़े चम्मच के करीब पनीर मिला दिया है। अगर आपके पास पनीर ना हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। इन दोनों चीज़ों को अच्छे तरीके से भुनने के बाद फिर हम इसमें मसाले मिला देंगे। तो जिसमें मैंने आधी छोटी चम्मच के करीब कश्मीरी मिर्च ऐड कर दी है, एक बड़ा चम्मच भर के अमचूर पाउडर ऐड किया है, आधी छोटी चम्मच के करीब काला नमक और आधी छोटी चम्मच से कम मैंने सफ़ेद नमक का यूज़ किया है। इन सारे मसालों को भी आलू के साथ अच्छे तरीके से मिला लेंगे। फिर इसके बाद जो हमने मूंगफली का मसाला तैयार किया था उसको भी आलू में डाल करके अच्छे तरीके से मिला लेना है। सारे मसाले को दो से तीन मिनट के लिए भून लेंगे। भूनने के बाद गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और मसाले को एक बड़े बर्तन में निकाल करके ठंडा करने के लिए रख देंगे। तो मैंने यहाँ पर प्लेट ले ली है एक बड़ी साइज़ की, उसमें सारे मसाले को डाल करके ठंडा करने के लिए रख दिया है। बहुत ही जल्दी ठंडा हो जाता है इस तरीके से। अब क्या करेंगे, जो हमने ये डो लगा करके तैयार किया है इसको दोबारा से अच्छे तरीके से मल लेंगे। अब इसमें से थोड़ा सा डो अलग लेकर के इसकी छोटे छोटे से पेड़े बना करके तैयार कर लेंगे। जैसे हम रोटी बनाने के लिए लोइयाँ तोड़ते हैं, बिल्कुल उसी तरीके से छोटे छोटे पेड़े तोड़ लेंगे। लोई से छोटे पेड़े बना करके तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैंने इस तरीके से सारे पेड़े बना करके तैयार कर लिए हैं। तो अब क्या करेंगे, हमने जो ये चटपटा सा मसाला बना करके तैयार किया ना, इसमें थोड़ा सा मसाला अपने हाथों में लेकर और दबाते हुए जैसे हम गोल गोल घुमा के लड्डू बनाते हैं ना, बिल्कुल ऐसे ही छोटे छोटे से लड्डू बना करके तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर ये जो लड्डू है ना, बहुत ही आराम से और आसानी से बन करके तैयार हो जाते हैं, बिल्कुल भी क्रैक्स नहीं आते हैं और बहुत ही आसानी से बन जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने इस तरीके से सारे लड्डू बना करके तैयार कर लिए हैं। अब क्या करेंगे, इसके बाद एक आटे का पेड़ा लेकर इसमें मसाले वाला ये लड्डू रख करके इसको चारों तरफ से कवर करके और इसका एक बड़ा सा पेड़ा बना करके तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर ये जैसे मैं कर रही हूँ बिल्कुल उसी तरीके से करना और ये बहुत ही आराम से हो जाता है। इसको जब हम घुमाएंगे ना तो ये बिल्कुल लड्डू की तरह गोल गोल पेड़ा बन करके तैयार हो जाएगा। इसी तरीके से ना हम सारे पेड़े बना करके तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर सारे पेड़े बना लिए। अब क्या करेंगे, अब इसके बाद हमें ना इसमें एक डिज़ाइन देना है। तो इसके लिए मैंने एक चाकू ले लिया है। चाकू से ना दोनों तरफ को दबाते हुए इस तरीके से क्रॉस करके डिज़ाइन बना दिया है। अब जो बीच में जो ये डिज़ाइन है ना, इसमें हम थोड़े से सफ़ेद तिल रख देंगे तो देखने में ना ये बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगता है। देखिए लग रहा है ना बहुत ज़्यादा प्यारा सा डिज़ाइन। चलिए अब हम ना इनको सेक लेते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर अपम मेकर ले लिया है। अपम मेकर में थोड़ा सा ऑयल डाल करके चारों तरफ अच्छे तरीके से ग्रीस कर लिया है। अब सारे पेड़ों को हम एक एक सांचे में रख देंगे।
अब हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और इसे हम चारों ओर घुमाते हुए सुनहरा होने तक पका लेंगे। तो इसे हम आटे से बनाकर तैयार कर रहे हैं तो इसे थोड़ा पकने में टाइम तो ज़्यादा लग ही जाएगा। तो यहाँ पर देखिए ये चारों तरफ गोल्डन कलर के हो चुके हैं। तो हमारा ये नाश्ता ना बिल्कुल परफेक्ट बन करके तैयार हो चुका है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक बटन को ज़रूर प्रेस करें। Thank you.